ओम शांति, आप सबको स्वागत है आज के चार अगस्त के ईश्वर वरदान में, जहाँ परमपिता परमात्मा हमें उन्हें अपना साथी बनाने के लिए कहते हैं। उन्हें अपना साथी बनाया और उसके साथ में सारी मदद उनसे मिली हमें। तो ये साथी बनाना कैसे है, इसके लिए हमें गहराई में समझना पड़ता है कि हमारा संबंध क्या है परमात्मा के साथ में। तो देखिए आज के वरदान में परमात्मा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं हर कर्म में बाप का साथ, बाबा मीन्स बाप या पिता। अब ये पिता हुए ज्ञान देने वाले पिता, जैसे कहते हैं ना father of philosophy, father of chemistry, father of biology, by father of botany. तो इसी तरह से ये पिता हुए ज्ञान देने वाले फादर, कोई फिजिकल पिता पैदा करने वाले पिता नहीं है। तो हर कर्म में बाप का साथ साथी रूप में अनुभव करने वाले सिद्ध स्वरूप हुआ। तो कौन सी सिद्धि मिलेगी हमें? हमें सिद्धि मिलेगी कि हर कार्य में हमें परमात्मा से खुशी मिलेगी, सफलता मिलेगी। सबसे सहज और निरंतर याद का साधन है सदा बाप के साथ का अनुभव हो। साथ की अनुभूति याद करने की मेहनत से छुड़ा देती है। कोई अगर साथ में चल रहा हो आपके, आपको उसको याद नहीं करना पड़ता। आपको पता है कि आप दो लोग निकले थे और आप ये सफ़र पे निकले हो, आपको सफ़र तक के अंत तक पहुंचना है। और अगर परमात्मा को हम सफ़र बना ले पूरे अपने इस सफ़र के लिए, तो कैसा रहेगा? इसकी प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरत है। इसके लिए हमें अपने एक संबंध बनाना बहुत ज़रूरत है उनके साथ में। संबंध बनाने की ज़रूरत ये है, क्यों है? क्योंकि आज हम ना अपने साथ में रिलेट कर पाते हैं, ना अपने साथ में जुड़ पाते हैं, और ना ही हम किसी और व्यक्ति के साथ में जुड़ पाते हैं। तो जुड़ना कैसे होता है? जुड़ना आत्मिक तरीके से होता है, जो कि परमात्मा हमें सिखाते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें कि अगर तुम आत्मा समझ करके आत्मा के साथ में जुड़ना शुरू करो तो तुम्हें एक जो आगे की जो लेयर्स हैं वो इंसान की, उस व्यक्ति की जो बुराइयों की लेयर्स है, तुम उसको पार करके उसके अंदर की अच्छाई को झांक करके देख पाओगे। आत्मा के अंदर की अच्छाई को देख पाना ही परमात्मा से जुड़ना है, क्योंकि परमात्मा की सब रचनाएं हैं। तो परमात्मा कहते हैं जब साथ है तो याद रहेगी ही, लेकिन ऐसा साथ नहीं कि सिर्फ साथ में बैठा है, लेकिन साथी अर्थात मददगार है। हम क्या करते हैं, या तो घर में ऑल्टर होता है, या तो आपके पास में कोई जगह होती, कोना होता है जहाँ पे आपने भगवान की मूर्तियाँ रख दी, कुछ रख दिया, वो तो उनको वहाँ पे रख दिया आपने, लेकिन उनको साथी बनाना, मनी मन साथी बनाना, वो चीज़ सीखी जाती है ब्रह्मा कुमारी इसमें कि परमात्मा मेरा साथी है, मेरा मददगार है। और साथी को कभी भूला नहीं आता है। तो साथ वाला कभी भूल भी सकता है, लेकिन साथी नहीं भूलता। साथ में आप किसी साथ जा रहे हो, आप कहीं घूमने जा रहे हो, ऑफिस जा रहे हो, हाँ चलो ठीक है आपका काम हो गया, चलो मिलते हैं फिर से, कल मिलते हैं, आप भूल गए उस व्यक्ति को, लेकिन साथी को भूलना मुश्किल है। तो हर कर्म में बाप ऐसा साथी है जो मुश्किल को भी सहज करने वाला है। तो उनको अगर हम साथी बनाएं तो हमें पता चलेगा कि इस समय करना क्या है, निर्णय क्या लेना है, इस समय सोचना क्या है। और वो चीज़ों में जब हमें साथ मिलता है परमात्मा का, तो वो हमारा साथी बन जाता है। ये नहीं कि जब दुख हो तभी याद करना, सुख के समय में साथी बना करके चलना।
ताकि सुख ही कभी कम ना हो। तो ऐसे साथी के साथ का सदा अनुभव होता रहे तो सिद्धि स्वरूप बन जाएंगे। हर कदम में हमें सफलता मिलेगी, हर कदम खुशी से चलेगा। सफलता मतलब हर सेकंड खुशी में रहना ही सफलता है। सफलता कोई एक मंजिल नहीं है कि मेरे को इतना धन कमाना है, मुझे इस लेवल पे पहुंचना है, मुझे इतनी पॉपुलैरिटी मिल जाए तब मैं सुखी हूँ, या मेरे को ये व्यक्ति मिल जाए, ये वस्तु मिल जाए तब जा कर के मैं खुश होऊंगा। ये एक फीलिंग है जो कि हमेशा के लिए कांस्टेंट रहे हमारे साथ में। ये कोई फीलिंग उस अचीवमेंट के बाद में, उस प्राप्ति के बाद की फीलिंग नहीं है। ये हर मोमेंट, हर सेकंड की, हर क्षण की फीलिंग है, जिसको कि हम मेडिटेशन या राजयोग के द्वारा हम महसूस कर सकते हैं, जो कि परमात्मा को साथी बनाने से महसूस होती है। इसी के साथ ओम शांति।